मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे भाई हैं, जो कमेंट के माध्यम से एक प्रश्न मुझसे पूछते हैं कि सर हमारे हार्ट के पास हमें दबाव सा महसूस होता है, हमारा दिल दबाव में है, कोई उसको दबा रहा है और वहाँ पर हल्का हल्का सा दर्द महसूस होता है, उसके साथ साथ हमें तेज घबराहट होती है, बहुत तेज घबराहट होती है, बेचैनी होने लगती है, ऐसा लगता है कि हमें अटैक आ जाएगा, पैनिक अटैक आ जाएगा, हम गिर जाएंगे, बेहोश हो जाएंगे, हमारे हाथ पैर ढीले पड़ने लगते हैं, ठंडे पड़ने लगते हैं, ऐसा लगता है काम करना बंद कर देंगे। और हमने हार्ट की सभी जांचें करवाई, हम हार्ट के अस्पताल गए, हार्ट के डॉक्टर को दिखाया, उन्होंने सारी जांचें करवा ली, ECG, echo, TMT, cholesterol, CT angio सब करवा ली, लेकिन सब नार्मल है, जितनी भी जांचें हैं सब नार्मल है, लेकिन सर ये समस्या हमारी ठीक नहीं हो रही। हार्ट के जितने भी टेस्ट हैं, जितनी भी जांचें हैं, सब नार्मल आती हैं, सारी रिपोर्ट्स नार्मल हैं, लेकिन फिर भी ये समस्या हमको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। हमें बहुत तेज घबराहट होती है, दिल के पास दर्द सा महसूस होता है, हमेशा दबाव सा महसूस होता है दिल के पास, और बहुत जल्दी हमें एंजाइटी जैसा फील होता है, बहुत तेज घबराहट होने लगती है। तो इसके लिए दोस्तों बहुत ही एक आसान उपाय बताने वाला हूं आप लोगों को। ये उपाय शुरू कर दीजिए आज से ही। आपको एंजाइटी में इस समस्या में जो जो मैंने लक्षण बताए हैं, इस समस्या में आज से ही आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। और ये समस्या जो बढ़ रही है, जो आगे चलकर एक बड़ी समस्या का रूप लेने वाली है, इसका बढ़ना कम हो जाएगा, ये नीचे की तरफ जाने लगेगी, ये कम होना शुरू हो जाएगी, इसका बढ़ना बिल्कुल बंद हो जाएगा। धीरे धीरे इस समस्या से आप 100 परसेंट छुटकारा पा जाएंगे। हाँ, मैं ये कहता हूं कि आसान उपाय है, आपको लगातार इसको कुछ दिनों तक करना पड़ेगा। तो बहुत ही अच्छा उपाय है दोस्तों, लेकिन पहली खुराक से वर्क शुरू कर देगा और इन समस्याओं को बढ़ने से रोकेगा। ये जो मैंने बता डाले जितने भी लक्षण, जो मैंने बताया कि लोग जो जो कमेंट करते हैं, मेल्स करते हैं, मुझे पूछते हैं मुझसे सवाल इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, उसके लिए मैं बता रहा हूं कि बहुत ही अच्छा उपाय है दोस्तों, इसको शुरू करिए, आपकी समस्या बढ़नी कम हो जाएगी। जो एंजाइटी की समस्या रहती है, एंजाइटी से रिलेटेड जो दिल की धड़कन कभी तेज होती है, कभी कम हो जाती है, दिल में दबाव सा महसूस होता है, दिल के पास दर्द सा महसूस होता है, तेज घबराहट, बेचैनी होती है, पैनिक अटैक जैसे आने वाला हो जाता है, हाथ पैर ठंडे पड़ जाते हैं, हाथ पैर ढीले पड़ जाने लगते हैं, बहुत ही अच्छा काम करेगा दोस्तों। तो इसमें आपको दोस्तों दो औषधियां लेना है, आप देख सकते हैं मेरे सामने ही रखी हुई है। आपको लेना है दोस्तों ये मिश्री, ये मिश्री आपको ले लेना है, धागे वाली मिश्री डली में भी मिल जाती है और अब ऐसे भी आने लगी है, तो चाहे तो आप धागे वाली मिश्री डली वाली ले ले, पंसारी से मांग लेंगे तो वो दे देंगे।
आप कह देना पंसारी से कि हमें धागे वाली मिश्री दे दीजिए तो आपको दे देंगे। तो आपको धागे वाली मिश्री ले लेना है। आप चाहे तो 100-100 ग्राम दोनों ले लीजिए या 50-50 ग्राम बनाकर इस्तेमाल कीजिए, जब फिर ज़रूरत हो फिर बना लीजिए। तो धागे वाली मिश्री आपको लेना है 100 ग्राम और इसके साथ दोस्तों लेना है ये है कुटकी। जी हाँ दोस्तों, यही है कुटकी जो बहुत ही फेमस औषधि है दोस्तों। आयुर्वेद में इसका बहुत बड़ा स्थान है, बहुत सारी बीमारियों में ये काम करती है, बहुत ही अच्छी होती है दोस्तों। लीवर से संबंधित जितनी भी समस्याएँ होती हैं उनमें बहुत ही अच्छा काम करती है। फैटी लीवर में बहुत ही अच्छा काम करती है, लीवर को साफ करने में, डिटॉक्स करने में बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके साथ साथ ये मस्तिष्क को ताकत देती है दोस्तों। इसका जो दूसरा गुण है वो मस्तिष्क को ताकत देना, टेंशन फ्री करना, एंजाइटी घबराहट को ठीक करना। इसके साथ साथ जो दिल में दबाव सा महसूस होता है, हमेशा घबराहट सी होने लगती है, ऐसा लगता है हमारा दिल बहुत कमजोर है, वहां पर ये बहुत ही अच्छा काम करती है। तो इसके बहुत सारे फायदे हैं, लेकिन जो मुख्य है वो मैं बता रहा हूं कि लीवर के लिए, मस्तिष्क के लिए, इसके साथ साथ दिल के लिए बहुत ही अच्छी औषधि होती है। तो इनको समान मात्रा में लेना है, कूट पीस कर इनका पाउडर तैयार करना है दोनों का। आपको चाहे तो आप 50-50 ग्राम ले लीजिए, चाहे तो आप 100-100 ग्राम ले लीजिए, दोनों समान मात्रा में लेकर इनका कूट पीस के पाउडर बारीक तैयार करना है दोस्तों। अब इसको इस्तेमाल कैसे करना, चाहे तो आप मिक्सी में कर सकते हैं पाउडर या इमाम दस्ते में कर सकते हैं, लेकिन पाउडर जितना बारीक होगा उतना ही अच्छा काम करेगा, इतना आप ध्यान रखा करिए। जितना महीन पाउडर होगा उतना ही अच्छा होगा। मिक्सी में करें, उसके बाद कोई कॉटन का कपड़ा हो जालीदार, थोड़ा सा झिन्ना टाइप में होता है, जैसे चलनी होती है आटा छानने वाली, तो वैसा झिन्ना कपड़ा होता है, छान ले। छान कर फिर अगर कुछ बड़ा मटेरियल है, अगर कुछ चूर्ण रह गया है, थोड़े से बड़े टुकड़े हैं, तो फिर से मिक्सी में डालकर फिर से आप उसको महीन पाउडर कर सकते हैं। तो इस प्रकार से बनाकर आप इसको रख लें। अब दोस्तों सुबह शाम आपको 2-2 ग्राम की मात्रा लेना है। 2 ग्राम मतलब चौथाई चम्मच होगा लगभग, तो 2 ग्राम आपको लेना है सुबह। इसको ज़्यादा भी अगर 3-4 ग्राम हो गया तो कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन एक वो है कि आप 2 ग्राम तक इस्तेमाल करिए, काफ़ी है, एक मात्रा है उसकी, काफ़ी है 2 ग्राम तक। तो 2 ग्राम ही इस्तेमाल करेंगे तो भी बहुत ही अच्छा काम करेगा। बाकी एक चम्मच ले लेंगे तो भी कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, लेकिन 2-2 ग्राम आप इस्तेमाल करिए। मतलब 1 ग्राम मिश्री जानी चाहिए और 1 ग्राम ये पेट में जाना चाहिए एक बार में। तो आपको 2 ग्राम लेना है इसका पाउडर। सादे पानी से एक बार सुबह ले ले, नाश्ते के आसपास आप ले सकते हैं, नाश्ते से पहले भी ले सकते हैं, नाश्ते के बाद भी ले सकते हैं, और एक बार आप शाम को ले लिया करिए, खाली पेट भी ले सकते हैं, कोई समस्या नहीं। तो 2-2 ग्राम की मात्रा आपको सुबह शाम लेनी है। लगातार अगर 2 से 3 महीने कर लेते हैं तो ये सारी समस्याएं आपकी जड़ से खत्म हो जाएंगी। तो दबाव महसूस होता है, दिल की धड़कन अनियंत्रित हो जाती है, ऐसा लगता है दिल कमज़ोर है, हो गया है, घबराहट होती है, तेज घबराहट होने लगती है, इन सारी समस्याओं को ये जड़ से खत्म कर देगा। बहुत ही अच्छा उपाय है और इन समस्याओं को ये बढ़ने से रोकेगा। जो भविष्य में बढ़ने वाली ये समस्याएं फिर आगे चलकर बहुत सारी प्रॉब्लम्स आने लगती हैं, फिर बहुत सारे लोग बहुत परेशान होते हैं, बहुत सारे इलाज करवाते हैं, तो उससे आपको बचाएगा और धीरे धीरे आपको नॉर्मल लेवल पर ले आएगा। बहुत ही अच्छा उपाय है, इसको ज़रूर अपनाएं अगर आपको ऐसी समस्या रहती है। इसलिए मैंने वीडियो बना दिया कि ये सभी के लिए हो जाएगा। अगर मैं एक एक को बताऊंगा तो प्रॉब्लम होती है, तो इसीलिए मैं सबके लिए वीडियो बनाकर अपलोड कर देता हूं ताकि आप जिसको ये समस्याएं होती हों नीचे लिख देता हूं, वो आप देखें और इस्तेमाल करें, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएंगे।